हलो स्टुदिन्स वेलकम बैक एंड टूदेश लेट्टर वी विल डिस्केस आवाउट दी आवर लास्ट टॉपिक ओफ चैप्टर थ्री धरीज आवरूत बीजदारी आवरूत बीजदारी ने आपड़े बिजाशब्दों मां सपुष्पी वनस्पती अत्वा थो अत्वा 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 अत् आने बीजदार येदले के जे बीजदरावे ज़, तो आवरूत बीजदारी वनसपती हो एटले के एवी वनसपती के जे बीज उत्पन करेशे आले तिमना बीजदंक आयला छे। तो टूंक मां आवरूत बीजदार ये लेकी आवरीक बीजदराओ थी वनस्पती हो आपर हवे आज है आवरूत बीजदार ये वनस्पती छे एमनों समों खुबच उद्वी किस्ट चे एलेके ते में उद्वी कास एब वज सारीरी ते थायलो जोवा मड़े जे आव परांद अत्यारे जो आत करियें तो ते प्रभावी अने विश्व मां मोट्टा मां मोटो वनस्पती होनों समों खे अने आवरूत बीजदारी वनस्पती हो चे एलगबग बदी जग्याय वस्वाट करती जोवा मड़े जे जिमके जलोद बीद पाण चे एलेके पाणी मां वस्वाट करे जे सुष्कोद बीद एलेके ते रण प्रदीश्ट मां पड़ जोवा मड़े जे त्यार बात मद्योद बीद एलेके जा पाणी नू प्रमाण मद्यम चे त्यां पाण आव प्रांत लवणोद बीद एलेके जया शार नू प्रमाण मद्यारे जे लवणे भुमी अनी अंदर पाण विस्वाट गरे जे तो अत्यार आ वनस्पती समूझ जे ए महत्तम जातियोंने सांक्रे जे अतले प्रुत्वी पर पला स्थाने जे अवे आपने आवरुत बीद दारी ना उदाहरन जुहीं तो एमा सौथी नानामानानी वनस्पती शे वुल्फिया गलोबोजा अवे यहां जे तमे अंगडी पर नानानाना ग्रीन डोट्ट स्यवी रचनाओ जोर ते छे वुल्फिया गलोबोजा कि जे आख्खा विश्वीनी साउथी नानामा नानी पोष्पोवत्पन्न करती वनस्पती छे अने मोटामा मोटी आवरुत बीजदारी जुँए तो एचाई निलगिरी अवे या निलगिरी माँ जे अस्ट्रिलियन निलगिरी छे एमनी जाती आसरे लगबग नेवुती 100 मिटर जेतली उचाई दर्शावे छे बीजिया आवरुत बीजदारी वनस्पतियोंनी विशेशता जुई है तो एक छे रेफलेशिया आर्नोल्डी तो आ रेफलेशिया आर्नोल्डी आवरुत बीजदारी एलगबग आट किलोग्राम वजन धरावतु आने एक मीटर व्यास धरावतु मोट्टामा मोटू पोष्प उत्पन्न करे छे त्यार बाद रामबान चे ए छो मीटर जेतली होंचो पोष्प विन्यास पान उत्पन्न करे छे तो आवी रिते आजे आवरुत बीजदारी हो छे एवो गणीज बदी वशेस्ता उधरावे छे अने आवरुत बीजदारी होनों आपने गणी बदी रिते उप्योग गरी शकिये छे जेनके तुरुना हादी प्राणियों पोताना खोराक तरीके आपने बदा लिम्डो नई बदू शे बर्तर तरीके देमज आउशे दियो तरीके आव प्रांत गुंद मेड़ावा माटे वगेरे कितली आर्थिक उप्योगी होए एवी वनस्पतियों नो पन उप्योग करिय तो आवब्यती आवरूत बीजदारी वनस्पतियों होशे आवरूत बीजदारी ने आपने बे प्राकार माव विभासित करियों शे एक चे धवी दड़ी आने बिजु चे एक दड़ी आप या बनने प्राकार मुख्यत वे जे वनस्पतियों ना बीज चे कि जे फलन पच्छे उत्पन था शे ए बीज नी अंदर कितला बीज पत्र हो शे ए आधारे पाड़े आजे तो अधा में विचाश हो के बीज पत्र एटले सुन तो आपने जारे खारी सिंग खाता हों ये तो खारी सिंग ना जे आपने बे फाड़िया बोलिये चे बे फाड़ जे तो आप बे फाड़ चे एने खरेखर आपने केशु बीज पत्र तो आभी हीते जे वनस्पति बे पीज पत्र धरावे चे अने आपने केशू द्वी दड़ी, द्वी येटलेके बे, अने दड़ी येटलेके बे पत्रों धरावे, तो जे वनस्पती हो, जे आवरूत बीजदारी हो, बे बीज पत्र धरावे चाया, ताने आपने केशू द्वी दड़ी वनस्पती, अने जे नी बीजनी तमें हाथती फार नथी करीशकता, जिमके मक्हाय गऊँ, अई बदाने आपने हार्थी बे फार मा विबाजित ना करीशकिए, अले कि ते हो एकज बीज पत्र धरावेजे, तो आँए एक बीज पत्र धरावती वनस्पथी ने आपने एक दड़ी वनस्पथी गईशो, और आना सिवा बिजा केतला लक्षणों नी वात गरी तो मुख्यत में जही द्वीदड़ी वनस्पती छे ए द्वीदड़ी वनस्पती मां मुख्यत में शीरा मिन्यास नी वात गरी तो ए शीरा मिन्यास ए जाला कार प्रकार नूं हो छे तो ओए तमने धसे शीरा मिन्यास लेशो तो शीरा म लेकिए जे पाण चे एना मां शिरीकाओ आने शिरा बने कही रिते गोठ वाएली से तम यह कोई पाण ने द्यान थी जो तो तमने यहां बच्चे मोटो फ्लेलो भाग देखाए आका पाण मां प्राबर ने आना मां ती आवी ते गडिम बदी नानी नानी नलीकाओ ने गरती तो आप बदी नलीकाओ जे निकलेगे ओ ये चे शिरा आने शिरीकाओ तो आप बदी शिराओ अने शिरीकाओ मैं कही रिते गोठ वाएली आपने के सू सिर्ष विद्धिए यहां पतल्प सिर्ष प्रेट यहें चब्सुर्णकर से और कि यहां था विद्धिए जनुतिक आपन। वर्ड एवधा मोटा मोटा व्रुक्षों ना पढणों जुन्ये तो आपन नहीं आवी बदी रिचनाओं देखाती होई जे अने जे द्वीदड़ी वनस्पती जे एमना पुष्पो छे ए मुख्यत्वी पंचाव्यवी के चतु अव्यवी होई जे अव्या पंचाव्यवी आपने चतु अव्यवी एटले शो तो साउथी पाला पुष्पो जे चे एनो मुख्य जे रंगीन भाग जे तेने आपने कहिए ची ये दल चक्र तो आप दल चक्र चे अनी अंदर किटला दल पत्र आवेला जे ए आधारे आपड़े चतु अव्यवी के पंचाव्यवी पुष्प कहिए ची अव्या तमे आजे पुष्प जो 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 आजे वाइट अने नियूपर पॉर्पल लोट्स तो आदरे का सिंगल चे आनू एक व अदरे आपड़े आने केशू चतु अव्यवी पुष्प आने आजे तमे नीचे नूपुष्प जो जो सो आनाम एक वे त्रौन चार अने यां पांच पांच दल पत्रों आवेला जे आपड़े आपड़े आवा पुष्प ने केशू पंचा अव्यवी पुष्प तो पुष्पले 4.5 नी संख्यामा आवेला चे। तो तेवा पुष्पणे आपणे केसूं 4 अव्यावी पुष्पоль तो आपणे येने केसूं 5 अव्यावी पुष्प तो अव्या धितेजासले विंडड़ी वंअस पती हो जे। आइ चतो अव्यवी के पंचा अव्यवी पुष्पो उत बन्न करेजे हावे आपने एक दड़ी विशे वाद गरी तो एक दड़ी वाँ मुख्यत वे बीजपत्र नी वाद गरी तो ते एक ज़ बीजपत्र धरावे जे आयां तमें जोह चो आचे एक दड़ी वनस्पती नू बीज मकाई नू तो आनी अंदर तमें बीज ना बे फाड नथी करी शक्दा अलेकि बे बीज पत्रों तमें अलग नथी करी शक्दा कारण के अनी अंदर एक ज़ बीज पत्र आवेलू छे तो आँ एक बीजपत्र धरावती आवरूत बीजदारियोंने आपने एक दड़ी गही शो हवे इमना शीरा विन्यासने वाद गरी तो आईया तमे जे जो चो आँ एक दड़ी नू पाणा चे तो आनामा बदी जे शीरा हो जे एक बीजाने समांतर आविरी ते गोठवाएली है तो जो तमे हवे मकाई के गउंग बाजरे बदी एक दड़ी वनस्पती ना पाणों जो तो आनी अंदर तमने आविरी ते समांतर लाइन जो अमर जे तो आप्रमाणे जो शीरा हो एक बीजाने समांतर गोठवाएली हो तो एवा शीरा विन्यास ने आपड़े कीशू समांतर शीरा विन्यास के जे एक दड़ी वनस्पती होने लाग्षणिकता जे त्यार बाद आना पुष्प नी बात गेडी तो आना पुष्पी ये चक्रामा लगबग त्रोन भागो जोवा मड़े जे आ एक दल पत्रों आ बीजू अने आ त्री जू इलेके जे मुखे तुई एक दड़ी वनस पती जे एना पुष्पो ए त्री अव्यवी होई जे आपर तो आ एक दड़ी अने द्वी दड़ी वचेरों मुखे तफावत के द्वी दड़ी मा बे बीज पत्र होई आने एक दड़ी मा एक बीज पत्र द्वी दड़ी मा जालाकार शिराविन्यास जोवा मड़े जार एक दड़ी मा समांतर शिराविन्यास द्वी दढ़ीना पुष्पो हे चटो अव्यवी के पंचा अव्यवी होईजे अने एक दढ़ी छे येँна त्री अव्यवी पुष्पो होग। तो आवी दिते आपड़ी आवरूत भीजदारी छे ना बे प्रकार पाड़ी शक्ये जी प्रावर हवे आपड़ी आवरूत बीजदारियों मा लिंगी प्रजणन विश्यवाद करी हैं एना थी पला आपड़ी तेमना लिंगी प्रजणन अंगो विश्यवाद करी हैं केवा कड़ा अंगो छे के जे लिंगी प्रजणन मा संक्रा आयला जे तो सौथी पहला लिंगी प्रश्णन माड़ी बे प्रश्णन आंगों होवा जरूरी शे एक नर प्रश्णन आंग आने भीजू माधा प्रश्णन आंग तो या नर प्रश्णन आंग तरीकी स्ट्रामेन अलेके पूंकेसर आने माधा प्रश्णन आंग तरीकी कारपल एतले की स्त्री केसर आवेलू होई छे हावे आपने यां साओधी पेला नर्ड प्रज्ण नंक मुखेसर विचे वाद गजी तो मुखेसर ए मुखेत वही प्राण अलग-अलग भागोनू बनेलू होई छे एक आजे उपर नो यलो भाग देखाए छे आपने केसर एंथर एटले के परागा 6 तबर हाँ साओधी उपर नो भाग परागा 6 आणे त्यार बाद आजे नीचे नो डंड जेओ भाग देखाए छे एने आपने केसर फिलामेंट एटले के तंतु हवे या तंतु अने परागा 6 एजे भागे जोडाए लाहसे ए भागने आपने केसू योजी तो आवी रीते नर प्रश्ण नंक पूंकेसर मा त्रोन भागों जोवा मले छे साओधी उपर नो भाग के जे परागरज उत्पन न कर्छे या खास याद राग जो के आप पूंकेसर नो साओधी टोचनों जे परागा 6 नो भाग जे एप मुकेत वे परागरज उत्पन करे जे के जे मा नर जन्निवों हसे धबर तो आप परागरज एक खुबज अगत्य नो कोश्च जे के जे परागा 6 नी अंदर उत्पन थाये जे तो आँ साओधी टोचनों भाग परागा 6 त्याद बाद तेनी नीचे जे लंबायलों दंड जे वो भाग जे एचे तन्तु अने आनो मुक्य काम चे परागा 6 चे नी पुष्पमा निश्चित जग्याए गोठवनी करवी अने या तन्तु अने परागा 6 बाग फाड लेके योजी आवे बड़ने आ परागा 6 नी अंदर सुय क्रीया थाये जे एना विसे जोईए तो आ परागा 6 चे नी अंदर पराग मात्रु कोष रहेलू हो जे आचे पराग मात्रू कोश के जे मां रंगसुत्रों नी संख्या ए 2N होचे हवे याँ पराग मात्रू कोश चे ए अर्दी करण द्वारा विभाजन पाम से तो सवती पहला अर्दी करण एक था शे एले आनी एंदरापण ने बे कोशो प्राप्त था शे अने या अर्दी करण थी उचे एलेके रंगसुत्रों नी संख्या अर्दी 2N मात्य एन था जे शे अने आवे याँ बने कोशो ए अर्दी करण बे द्वारा विभाजन पाम से अने आपण ने चार कोशों मढ़ें अने 4-4 कोशों मांपर रंग सुदरों नि संख्यय आए एन हसे तो वे ऐया जे आपण ने आ 4 कोशों मढ़ें चार कोशों अचे परग रज ऐपर तो आवी री दिती परग के सि kidney अंसे परग मात्रों कोश रहेला होगें ए अर्धीकरन द्वारा विभाजन पामिया नहीं पड़ा ग्राजूत बन करेचे के जे नर जन्यू जनक अवस्थानों प्रतिनेदित्व करशे अवे अपने मादा प्रश्णा नंग विशेवाद करीएं तो एचे स्त्रीकेसर स्त्रीकेसर नहीं रचनामा पण त्रोन भागों जोवा मड़े छे एक छे या सवती टोचनो भाग स्टिग्मा एटले के परागा सन अया स्टुडिंट्स कन्फ्यूस ना था दा परागा स्टै छे ए पोकेसर नो भाग छे के जे या परागरज उत्पन न थाए छे अने या परागा सन छे ए स्ट्रीकेसर नो भाग छे के जे आप परागरज आसन ग्रहान गर छे अलाग या पूकेसर मांती परागरज निकड़ी अने फलन माटी स्ट्रीकेसर पर पहुंच से एटले आप परागरज चे इस त्रीके सना जे भाग पर आसन गुरहान गर शे आने आपड़े केसू परागा सन तो परागा सननों मुख्य कार्या चे परागरज गुरहान गरवानू त्यार बात बीजो भाग चे इस्टाइल एटले के पराग वाही नी तो वे आप पराग वाही नी जे एनों मुख्य कार्य जे के ना माथी पराग नलीका नू वहन दो आकरी आपड़े पाशड अभ्यास करी शू के पराग नलीका सोंचे तो अत्यारे जो टूंक मां कई दों तो आजे पराग रद परागा सनो पर आवी जे एना माथी आविनानी नलीका चे ए बारे निकड़े चे जेने आपड़े कहिए ची पराग नलीका तो आपराग नलीका नी अंदर मुख्यत वे नर्जन्यूं होई चे के जे अंडग सुधी पहुंचे चे तो आपराग वाहीनी नू मुख्ये कारे चे के पराग नलीका ना वह गईसु आवरी एटले के बिजाशे अने या बिजाशे चे नो मुख्य काम चे अंडग उत्पन्न करवां तो यहां आजे तमे नाना नाना डोट्स जोग चोवा चे एचे अंडगू तो आविरी ते स्त्रीकेसर बां तुरान भागो परागासन के जे परागरजने गुरहन कर त्यार बाद पराग वाही नी के जे पराग नलीकाना महन माटे मार्क बनाऊशे अने त्यार बाद सवथी चेले बिजाशे के जे अंडगो उत्पन्न करशे तो आ त्रान भागो नू बनेलू छे हावे आपने यां कोई पन एक अंडग ने ओपाडी अने नी अंदर नी आ अंडग चे याखो कोश थी बराएलू होईच तो एना माँ कोई एक कोश शे ए मोटू बन छे अने आ कोश शे ए फड़ी पाचू अर्दी करण द्वारा विभाजन पाम छे अने यां रंग सुत्रो छे ए टू एंच तो आ यां सवती पेला एन रंग सुत्र दराओदा ब आज हमें महा बिजान रुजाँ अना माथी ये त्राण कोशो रम नुच थैले ये आपनि भास ह्यात्यादी आ एकज महाबिजानु रहे गोजा छे प्रह प्षविघन आखो श्ष्यात्या believe ढud दिर्मान करेशे थवे या भ्रून पुटनों दिर्मान कही दिते थाएचे ए जुईए तो आपनों महा बिजानुँचे क्या जे अंडक माथी दिर्मान पामियुचे हवे या महा बिजानुँचे क्या जे एनोज विवाजन थाशे एले या आपनी पासे बे कोश केंद्र फरीपाचुआनों विवाजन थाशेले आपनी पासे चार कोश केंद्र फरीपाचुआनों विवाजन थाशेले आपनी पासे आठ कोश केंद्र दरावती रचना अस्तित वमां उसे अवे आजे आट कोश केंद्रों शे एना मां थी या त्राण छे उपर नी तरफ आवे रीते गोठवा शे अईयां जे तमें जो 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 अईयां चे आपड़ा कोश केंद्रों अने दरेक नी फरते आवे रीते कोश दिवाल बनवानू स्टार्ट धा शे तो आवे तरी ते जे उपर नो भाग चे ते यां मुख्यद वी तराण कोशो नो निर्मार था छे के जे धरेक एक-एक कोश केंद्र धरावे जे तो आवे रीते ते तराण कोशो आने तराण कोश स्टार्ण छे या फेक्स दाशे आने आजे कोशो चे ने आपड़े के शू प्रती द्रूबीय कोषो पर्यपर तो आ एंटीपोडा लेले कि आपणा प्रती द्रूबीय कोषो छे पछी जे बे कोष केंदरों छे ए मद्यमा एकच कोष ने अंदर गोठवाये जे પરવ્રાયા ખાસ્ત્યાનાક જોક્યાક કોશ છે એ એ કત છે જારે આની અંદર જે કોશ કેંદ્રો ગોઠવાનાં જે જે બે કોશ દિવાલ બંવાનું પણ સ્ટાટ થાશે એ પર તવાવીદી દે સૌથી ઉપરની તરફ જે જે એ આપણને મળશે ત્રણ પ્રતી દ્રુવીય કોશો વચે જે એક કોશ મળશે આને આપણે કેશું મધ્યસ્ત કોશ કેજે એની અંદર બે કોશ કેંદ્રો ધરાવે જે આને આ કોશ કેંદ્રો છે એને આપણે કેશું દ્રુવીયા કોશ કેંદ્ર આને આ નીચેની તરફ છે તરાણ કોશ કે જે અંડગ છે નીંદર આટ કોશો કેંદ્ર ધરાવતું બ્રુંપુટ અને સાથ કોશો ધરાવતું બ્રુંપુટ છે એ કોશો ત્રાણ આને કોશ્કેંદ્ર પણ ત્રાણ તો જો કોશો ની ગણત્રી કરીએ તો આવીદીતે આપણે સાથ બ્રૂણ પોટ બનાવે છે અને હવે આજે બ્રૂણ પોટનો નિર્માર થીઓ છે એ બ્રૂણ પોટ આગળ જતા તીમે દીમે